हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है अंजली और हमारा यह जो चैप्टर चल रहा है वह है नाजिसम एंद राइज आफ हिटलर हमारे आज की इस चैप्टर का टॉपिक है दे नाजी वर्ल्ड है हमने पिछले क्लास में एकॉनमिक और पॉलिटिकल रिकंस्टॉक्शन के बारे में आथी साथ यह भी परणा था कि किस प्रकार वर्ल्ड सैकेल वर्ल्ड वाज वह स्टार्ट होती है आज कि हम अपने इस टॉपिक में पढ़ेंगे कि नाजी का वर्ल्ड व्यू क्या था यानि उनकी क्या आइडियोलोजी तो चली अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं अर सिस में ऑठी में उननका भी रहियापित अहरे अभी रेशब कि सम्रस्य जारुपि कि विर वह कॉम्पिरियरेलोग को बताना यह बताना कि हम superior है किसी other के comparison इसे यह समझ दिज़े जब दूर लोगों के बिच comparison किया जाता है किसी भी condition पर किसी भी basis पर आप चाहे वो उनके beauty पर करो उनके weight पर करो behavior पर करो marks पर करो या किसी भी basis पर हम comparison करके जब यह बताते हैं कि यह व्यक्ति आपसे superior है तो उससे ही racial high-a 기 बोला जाता है यह है रिशल हाई आर की यहां racial high-a की मतलब यहां लोगों की commodity पर आप जब comparison करते हो ना लोगों की commodity या group पर जब comparison किया जाता है तो उससे racial high-a की बोलते है तो hitler ne क्या किया था? Hitler नहने यह system अपना था racial high-a की का इसके तहट क्या हुआ था कि ब्लॉंड ब्लू आइड नॉडिक जर्मन आरियन्स को सुपेरियर माना गया था यानि हिटलर के अकॉर्डिंग सुनहरे बाल वाले लोग जिनकी आखे नीली हो उन्हें नॉडिक जर्मन आरियन्स कहा गया है और यह सबसे अन्य लोगों से हैं जो सुपेरियर हैं और सबसे लाश्ट में किसे रखा गया था जीव को रखा गया था यानि हिटलर के अकॉर्डिंग जो जीव को तुक्च मानते थे यह सबसे उपर यह रहेगा फिर उसके नीचे यह थीियव को रखते हैं और जो आइडिया ऑफ रेशि सिस्म यह कहां से आया था तो यह थी rèsविवरी और उस्ट शी लिया गया था चार्स डार्विन कॉन थे चार्स डार्विन एक नाच्रल साइंटीज थे जिन्होंने कॉंसेट ओफ युवलिशन एंड नाच्रल सेलेक्शन दिया था इन हिस बूक ओन द ओर इस पेसिस इनकी थेओरी के अकॉर्डिंग थेओरी यानि कैसे समय के साथ किसी भी और गयानिजम में बदलाव आते हैं इसे यू समझ लेजिए अपने अर्ली मैन के बारे में पढ़ा होगा आप लोगोंने तो अर्ली मैन के बारे में क्या बताएगा है कि वह पहले किस तरीके से चलते थे प्रीके साथ के साहेता से चलते थे जैसे जाय समय में बदलाव आया उने भी कुछ बदलाव देखनी को मिले पिर एक सामय ने कि बदलाव देखने में को मिले न कुछिजम के नीजमल से यह एक निग्रियर्ट अब दूसरी है हर्बर इन स्टेंसर तो उन्होंने सर्वाइवल और फिटेस का कॉंसेप्ट दिया था बचलर इनके अकॉर्डिंग वैसे लोगी सर्वाइव कर पाएंगे जो फिट हो एक्जामपल के तौर पर यदि किसी सेड और बिल्ली में लड़ाई हो रही है तो इन दोलों में वहीं सर जő塊 झाल लुट्वाइव करेंगे हैं जो बदल समय के साथ हो रहें बदलाव को अपने अंदर धाल पाएंगे अपने आपको उस बदलाव के अकॉर्डिंग और आपको वैसा बिसके बनानेंगे ऐसा इनका आईडिया बोलता था तो जो डार्विंस का जो आइडिया था डार्विंस के आइडिया को रेसिस थेंकर और पॉलिटीशियंस ने एक डिफरेंट वे में यूज अब कैसे तो देखिए इंसान के इंसान के ध्यान में रखते भी नहीं कहा था हुआ कर डिया और यहांने रावन हागः चांट से अ cricket जो बी कटिर जो झाव है दुमम से ज़्यादा सुपीरीयन तुम्हें थे नहीं और इत्मस में मेरी बातों को बंधम अब यह उन्हों ने अपने काम करना स्टार्ट, हीटलर ने इसी बेविश इसी बेसिस पर करना करने एड्या पर के यह थ इक है कि हम इसी थीोरी पर करते हैं यही बूलती है कि जिसे जाधा जाधा we ratio श्ट्रॉंगेग वो एप मैंने तुम्हें में त्वें त्मुछर किया है। तुम्हारे पर जीत हासिल कि तो मैं तुम चे जैदा इन्प स्ट्रोंग अब नाजी का क्या हो था, तो क्या सोचती है। की ज़से जाधा ताकत वर है वह सर्वाइब कर पायेगा और यह कम जोर है वह सर्वाइब कर पाएगा। तो जो Hitler थे वे क्या सोचते थे कि जो Nordic German लोग है तो इसलिए उन्हें ही इस डॉमिनेट दबर यानि उन्हें ही इस वर्ल्ड को चलाना चाहिए उन्हें ही सिर्फ वर्ल्ड में रहना चाहिए बाकी जो उन से कमजोर है उन्हें नहीं रहने के अधिकार है यह था कि अब दूस जर्मन वर्ड है इसका मतलब लीविंग इसके अब इसके क्या था हिटलर चाहते हैं हिटलर सोचते हैं कि न्यू टेरिटरीज है टू बी अक्वाइड फो सेटल्म यानि अपने मात्र भूमी को बढ़ाने के लिए उन्हें क्या करना श्टार्ट किया नए नए टेरिटरीज को जर्मैनी के अंधर AID करना स्टार्ट कर दिया आपको याद हो थो आमने पिछले क्लास में पढ़ा था एकानमी क्रैसिस रगती है इकानमी क्राइसिस को ओभर कम क्रने के लिए हिट्लर ने क्या किया था truths इत्लर ने इसी कारे मतलड कि हम अपने जसे ही जर्माणी के टरिटरी डीट टरी टरी इंक्रिमेंड करेंगे छंग मेरे जैसे जैसे उसकी टरिटरी बोड़े बन बाह्टे लिएसपे पास वृलत इस पार कडरी बन इसी सोच के कारण, टरी टरी को बरहाने के कारण हिटलर ने क्या किया था, कि पोलैंड पर आकरमन किया था, अब जैसे ही उन्हें पोलैंड पर आकरमन किया, अटैक किया, कि जो पोलैंड था, हिटलर के लिए एक एक्सपेरिमेंटल प्लेस बन गया था, क्यों? क्योंकि हिटल जो सिस्टम ऑफ बिनीफ और सेट ऑफ प्रैक्टिस था कैसे जो मानते थे उन्होंने वैसा ही किया जैसा कि उन्होंने चाहा कि न्यू टेरिटरी को अपने अंदर लाना होगा रिसोर्स को बढ़ाने के लिए माटेरियल रिसोर्स भी इंक्रिमेंट बढ़ेगी जिसके कारण जर्मानी जो है पावरफुल कंट्री बनेगा तो उन्होंने क्या किया इन्होंने यह बिलीफ रखा इसके साथ ही साथ प्राक्टिकली रूप में क्या क्या कि पूलैंड पर आक्रमन करते हैं पूलैंड को जर् काफी है हम अपने नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे हमारे इस चाप्टर के नुट्स का पीडियाफ आप सभी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एवलेबल है